नमस्कार दोस्तों, आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि मोबाइल को रात भर चार्जिंग में छोड़ दिया जाए तो इसका मोबाइल फ़ोन पर क्या असर पड़ेगा या बैटरी पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? ऐसे प्रश्न अवश्य ही कई लोगों को परेशान करते हैं। मोबाइल को चार्ज करने का सही तरीका क्या है और इसके समस्या और समाधान पर हम थोड़ी चर्चा करते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। कई लोगों का मानना है कि मोबाइल को रात भर चार्जिंग करने से मोबाइल की बैटरी खराब होती है या बैटरी पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, किंतु यह सत्य नहीं है। आज जो मोबाइल और बैटरी का हम इस्तेमाल कर रहे हैं, उन मोबाइल में बैटरी प्रोटेक्शन चिप लगी होती है, जो मोबाइल की बैटरी को ओवर चार्ज होने से रोकती है और बैटरी 100% चार्ज होने पर चार्जिंग को स्वतः ही बंद कर देती है, जिससे आपकी बैटरी पर इसका बुरा प्रभाव नहीं पड़ता है। बस इस बात का ध्यान रखें कि आप अपना मोबाइल गद्दे, तकिया, बिस्तर पर रखकर चार्ज ना करें। वायु आने जाने के लिए पर्याप्त स्थान होना चाहिए। कई बार लोग दूसरे के मोबाइल चार्जर से अपना फ़ोन चार्ज करने लगते हैं। ऐसे में कई बार बैटरी के खराब होने का खतरा बढ़ जाता है। दूसरे चार्जर से भूलकर भी अपना फ़ोन चार्ज नहीं करना चाहिए। अगली बात यह है कि अपने फ़ोन में थर्ड पार्टी बैटरी ऐप्स का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए या फिर हो सके तो डाउनलोड ही नहीं करना चाहिए। इनमें से कई ऐप्स बैटरी के लिए घातक साबित होती है, वहीं मेमोरी भी इन ऐप्स से बढ़ती है। तो दोस्तों, ऐसी ही जानकारियां पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाए।